Hello everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज इस रीडिंग में मैं देख रही हूँ आपके पार्टनर के अनकहे शब्द, वो शब्द, वो फीलिंग्स, वो एहसास जो दिल में तो है, मन में तो है, लेकिन चाह कर भी आपसे कह नहीं पा रहे, चाहे रीज़न कोई भी क्यों ना हो। लेकिन कई बार ऐसे होते हैं हमारे हालात हमें अलाउ नहीं करते और हम अंदर ही अंदर उन फीलिंग्स को रखते हैं, उस एहसास को रखते हैं। तो उन्हीं एहसास को, उन अनकहे शब्दों को यहाँ पर पढ़ने की कोशिश करी जाएगी, लेकिन कैंडल वैक्स के थ्रू। व्यूअर्स, आपको ये याद रखना होगा, रीडिंग जो भी है वो जनरल और एक कलेक्टिव होगी, तो आपको अपने आप को हर एक बात में ज़बरदस्ती फिट नहीं करना, बजाय अपने आप को ज़बरदस्ती फिट करने के आप कोशिश कीजिएगा औरों के लिए छोड़ दीजिए। रीडिंग का कोई क्राइटेरिया मैं नहीं बना रही, यानी कि ये जो भी रीडिंग होगी वो मैरिड अनमैरिड लड़का लड़की कोई भी बेझिझक होकर देख सकता है। तो चलिए जी शुरुआत करते हैं, देखते हैं। फोकस बस और बस आप अपने पर्सन के ऊपर बनाए रखें व्यूअर्स, जिनके अनकहे शब्द, अनकहा एहसास, फीलिंग्स आप जानना चाह रहे हैं, ठीक है। गाइड कीजिए please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे गाइड कीजिए और बताइए। पार्टनर का नाम तीन बार ले लीजिएगा व्यूअर्स, उनकी एनर्जी से अपने आप को कनेक्ट करने की कोशिश कीजिएगा, यानी कि अपना दिमाग इधर-उधर चलाने की जगह सिर्फ और सिर्फ फोकस यहाँ पर इस कैंडल की फ्लेम पर आप लगा लीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। बड़ी बेचैनी इस पर्सन की एनर्जीज में मुझे दिखाई दे रही है, यानी कि ये जो भी सेपरेशन आप दोनों के बीच में हुआ है, ये सेपरेशन, ये अलगाव इस पर्सन को भी बेचैन कर रहा है। ये भी अपनी एनर्जीज को, अपने इमोशंस को जैसे मानो संभाल नहीं पा रहे, अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करने की, बिजी करने की, आपसे अपना फोकस चेंज करने की इस पर्सन के थ्रू कोशिश बहुत ज़्यादा यहाँ पर लगी हुई है। निरंतर जैसे इसी चीज़ का ये प्रयास कर रहे हो, कैसे अपनी एनर्जीज को ये अपने आप से संभाले। यहाँ Y letter seven number, July month, L letter number one, I letter, ये सभी मुझे दिखाई दे रहे हैं व्यूअर्स, जो आपके पर्सन या आपसे रिलेट करते होंगे। ये आपका सी लेटर भी यहाँ पर बनता हुआ काफी क्लियरली दिखा, और ये है आपका टी लेटर, एकदम से चेंज हुआ, आपने ये देखा होगा, नोटिस करा होगा।
देखिए बेसिकली यहाँ पर जो भी आप दोनों के बीच में अब सिचुएशन चल रही है, वो सिचुएशन इस पर्सन को बहुत अकेलापन फील करा रही है। मतलब अकेले बहुत ज़्यादा अपने आप को पा रहे हैं और वही अकेलापन जैसे कहते हैं ना, इंसान को काट खाने को दौड़ता है और फिर इंसान उस अकेलेपन से भागता है, वही ये पर्सन कर रहे हैं। अपने आप से जैसे मानो ये पर्सन कितने सवाल कर रहे हो, इनके जो भी सवाल हैं वो अपने आप से हैं। आपके सवालों को तो अभी ये देखना भी नहीं चाह रहे क्योंकि इनके खुद के सवालों ने इन्हें पूरी तरह से यहाँ पर कॉम्प्लिकेट और उलझा रखा है, ऐसा है यहाँ पे। यहाँ पे मुझे वी लेटर दिखाई दे रहा है व्यूअर्स, we letter ऐसा देख पा रही हूँ जैसे अपने माइंड को शांत करने की इस पर्सन के थ्रू कोशिश करी जा रही है और उसे शांत करने के लिए ये पर्सन मेडिटेशंस करते हो या मंदिर वगैरह अब इन्होंने जाना शुरू कर दिया हो, जिस भी रिलीजन को आप मानते हैं वहां पर इन्होंने थोड़ा सा अपना फोकस डालना शुरू कर दिया हो, एफर्ट्स डालने शुरू कर दिए हो, इसकी भी मुझे पॉसिबिलिटीज बनते हुए दिख रही है। यहाँ पर you letter मुझे दिखाई दिया व्यूअर्स। ऐसा देख पा रही हूँ जैसे ना ये अपने आप को ही समझ नहीं पा रहे, अपने आप को समझने की इस पर्सन के थ्रू कोशिश बहुत ज़्यादा करी जा रही है, लेकिन ये अपने आप से, अपनी थॉट की वजह से बहुत ज़्यादा उलझ गए हैं। और ये सभी चीज़ें इसीलिए हो रही हैं क्योंकि अब इन्हें ना सही गाइडेंस देने वाला या वाली इन्हें कोई मिल नहीं रहा। बहुत ज़्यादा इस पर्सन के थ्रू अपनी लाइफ को सही करने की पॉसिबिलिटीज ढूंढी जा रही हैं, कैसे अब चीज़ें जो है ना वो परमानेंटली सही हो जाएं। मतलब एक होता है कि बहुत वक्त हो गया यहाँ पर स्टेबिलिटी को ढूंढते ढूंढते, उसके पीछे भागते या उससे दूर भागते, लेकिन अब ये जो भी चीज़ें चाहते हैं परमानेंट लेवल पे चाहते हैं, कुछ भी टेम्परेरी अब नहीं चलेगा। तो वो यहाँ पर इस पर्सन की सोच में मुझे शामिल होता हुआ दिख रहा है। आप में ये अभी भी जुड़े हुए हैं। जे लेटर यहाँ पर दिख रहा है। ये पर्सन इस चीज को फील कर रहे हैं कि इनकी फीलिंग्स, इनके इमोशंस अभी भी आपसे ही जुड़े हुए हैं, लेकिन लाइफ के बहुत सारी प्रॉब्लम्स, बहुत सारी जिम्मेदारियां, चाहे वो देखो कैरियर को लेकर हो, फैमिली को लेकर हो, पैसों की प्रॉब्लम हो, उन सबको ये पर्सन संभाल नहीं पा रहे, उन सबको सही तरीके से डील नहीं कर पा रहे और वही सारी जिम्मेदारियां इस पर्सन को आपकी तरफ चाह कर भी बढ़ने नहीं दे रही।
ये पर्सन जब जब अपनी जिम्मेदारियों को, अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स को देखते हैं ना व्यूअर्स, तो ये रो बैठते हैं, इनकी आंखों से आंसू निकल बैठते हैं, क्योंकि एक वही पल तो होता है जिस पल में ये अपने मन के, अपने तन के शोर को समझ पाते हैं, उसे सुनते हैं, कितना शोर है इनके दिल में। यहाँ पे मुझे नंबर थ्री दिखाई दे रहा है व्यूअर्स, ये नंबर थ्री यानी कि मार्च मंथ, और यहाँ पर ये देखिएगा ओम भी बन रहा है, जो मैंने आपको बताया बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज है मेडिटेशंस में अपना वक्त निकाल रहे हो, मंदिर या जिस भी ईस्ट को आप मानते हैं उनसे कनेक्ट करने की ये कोशिश कर रहे हो, क्योंकि एक शोर यहाँ पर है और ये पर्सन अपने उस शोर को तभी सुन पा रहे हैं जब ये थोड़ा सा अपनी एनर्जीज को वहां पे ट्रांसफर कर रहे हैं। ठीक है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स में ये घिरे हुए हैं या बहुत सारी प्रॉब्लम्स इन्हें अपने आसपास दिख रही हैं जो इन्हें और रेस्टलेस कर रही हैं। यहाँ पर ऐसा भी देख पा रही हूँ ये पर्सन ना व्यूअर्स आपको भूल नहीं पा रहे, वो चीजें भी इन्हें बेचैन करती हैं कि आपको भूल नहीं पा रहे। अगर ये भूल पाए तो एक होता है इंसान फिर एक चीज पर फोकस लगा पाए, एक चीज को एक टारगेट बनाकर चल पाए, लेकिन वो भी इनसे नहीं हो पा रहा। ए लेटर मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो आपके आपके पर्सन के नेम में कहीं पर भी आ सकता है, ठीक है। उसके अलग ये बी लेटर मुझे दिखाई दे रहा है, बी फॉर बेबी वाला, और नंबर एट भी व्यूअर्स ये बन सकता है, और सी लेटर तो मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ, थ्री नंबर भी बता चुकी हूँ। यहाँ पे मुझे व्यूअर्स आप दोनों के बीच में एक ट्रायंगल यहाँ पे बनता हुआ दिख रहा है, जिस रीजन की वजह से ये पर्सन एकदम आइसोलेट हो गए हैं, एकदम वहीं पर ठहर गए हैं ना चाह कर भी। जिसे इस पर्सन के थ्रू अगर ये चाह भी रहे हैं ना आपसे कहना, तो ये कह नहीं पा रहे, उसे एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे। यहाँ पर जैसे हालात, जैसी सिचुएशन अब इस पर्सन की चल रही है, उन हालातों ने इस पर्सन को होना हो व्यूअर्स, पेशेंस करना, सब्र करना, सहना, ये सब चीजें सिखा दी हैं। शायद पहले वो चीजें आपने महसूस करी होंगी कि इनका पेशेंस लेवल बहुत कम है, लेकिन इस आइसोलेट एनर्जी में रहने के बाद वो पेशेंस लेवल इनका डे बाय डे इंक्रीज होता जा रहा है। थर्ड पार्टी में ये हैं, लेकिन थर्ड पार्टी के साथ रहकर एक बर्दाश्त करने वाली जो फीलिंग्स होती है वो यहाँ पर डेवलप हो गई है।
थर्ड पार्टी में हैं भले ये पर्सन, लेकिन ये पर्सन आपके साथ जो भी अच्छा वक्त इनका बीता, जो भी क्वालिटी टाइम इनका आपके साथ बीता, वो इन्हें आप ही की तरफ वापस से ले लेकर आता है। इन्हें रुलाता भी है, इनके आंखों से जैसे उस पल में लौटकर सिर्फ आंसू के कुछ इन्हें नहीं दिखता हो। ऐसा देख पा रही हूँ जैसे आप लोगों के केस में जो थर्ड पार्टी है व्यूअर्स, वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, मतलब उसका इन्फ्लुएंस, उसका प्रभाव आपके पर्सन के ऊपर कुछ ज़्यादा है, ठीक है। इसी रीज़न की वजह से भी ये पर्सन चाह कर भी आपसे कुछ कह नहीं पा रहे, आपसे जुड़े हुए हैं लेकिन फिर भी जुड़ नहीं पा रहे, फिर भी पत्थर बने बैठे हैं। अपने दिल को फिर भी इस पर्सन ने आपके लिए ऐसे ही प्रेजेंट करके रख रखा है कि ये पत्थर बन गए हैं, लेकिन वो पत्थर भी यहाँ पे रो रहा है, वो पत्थर भी यहाँ पर ना अंदर ही अंदर जैसे टूट रहा है, तो वो यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ। हो सकता है कुछ लोगों का ये रिश्ता तीन साल तक चला है, इसकी पॉसिबिलिटी है। मुझे यहाँ पे व्यूअर्स नंबर फाइव ये भी बनता हुआ दिख रहा है, यानी कि मई मंथ। गाइड कीजिए, बताइए डिवाइन। ये पर्सन आपसे जैसे कहना चाह रहे हो व्यूअर्स कि तुम मेरी जिंदगी में एक जादू के तौर पर ही थे, जैसे कि एक जादू ही हुआ था जो तुम मुझे मिले, एक अजूबा ही थे जिसके साथ मुझे चलना था, लेकिन मैंने उसके साथ चलने की बजाय उसे ठोकर मारी, उसे अपने आप से पीछे धकेला। और कहीं ना कहीं वही एहसास इस पर्सन को आपके लिए ना बेचैन होने के बावजूद भी यहाँ पे पत्थर बनाए बैठा है। हो सकता है एक वक्त इस पर्सन ने आपको काफी अच्छी बुरी कही हो, आपको इन्होंने ऐसे दिखाया हो अपना एक अलग ही रूप जो आपको भी कहीं ना कहीं समझ नहीं आया। ये पर्सन आपसे ना इसीलिए नहीं कह रहे हैं कुछ भी क्योंकि इन्होंने ना आपको कभी वो चीजें दी नहीं जो आपकी थी, जिस पर आपका हक था, चाहे वो रिश्ता हो, वो रेस्पेक्ट हो। इस चीज पर इस पर्सन को ना कहीं ना कहीं अपने आप पर भी झल्लियाहट होती है, अपने आप पर भी झुंझलाहट होती है। अब समझकर आ भी रहा है तो क्या, जब आपको इन्होंने अपने आप से मीलों दूर कर दिया, जब आप इन्हें मीलों दूर दिखाई दे रहे हो।
इन्हें ऐसा फील हो रहा है ये बेसिकली ना आप दोनों के रिश्ते की दरार खुद बने हैं। अगर थर्ड पार्टी आई तो इन्होंने उसे आने का मौका क्यों दिया, उस चीज को लेकर एक रिग्रेट इस पर्सन को खुद को हो रहा है, लेकिन वही चीज है ये उस थर्ड पार्टी को ज्यादा बचा रहे हैं। इन्हें ऐसा फील हो रहा है ये मेरी लड़ाई है, ये मेरा करा हुआ है, मैंने उसे यहाँ पर मौका दिया, तो उस चीज के लिए थर्ड पार्टी से क्या शिकवा, क्या शिकायत, वो एहसास इन्हें है। और इसी रीजन की वजह से ये पर्सन आपसे कुछ नहीं कह रहे व्यूअर्स, क्योंकि यहाँ पर ये बजाय थर्ड पार्टी पर ये सारे इल्जाम लगाने के अपने ऊपर ज्यादा लगाते हुए दिख रहे हैं। आपसे कहना चाह रहे हैं कि मैं ही जानता हूँ या मैं ही जानती हूँ कि मैंने अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग्स पर कैसे कंट्रोल कर रखा है या मैंने अपने आप को कैसे पत्थर मजबूत बना रखा है, क्योंकि तुम्हारी यादें, तुम्हारे साथ जुड़ी हुई मेरी फीलिंग्स कोई कसर नहीं छोड़ रही मुझे कमजोर करने की, मुझे ये एहसास दिलाने की कि मैं कहाँ पे स्टक हूँ, मैं कहाँ पर फंस गया हूँ या फंस गई हूँ, या मैंने क्या कितना कुछ खो दिया है। आपसे कहना चाह रहे हैं कि तुमने मेरी बहुत परवाह करी, शायद इतना मैं खुद से डिजर्व नहीं करती थी या करता था, और मैं डिजर्व नहीं करती थी इसीलिए तुम मुझसे दूर हुए। तुम इस चीज को मत मानो कि मेरे नसीब में क्या लिखा है, किस्मत तो मेरी फूटी थी, किस्मत में तो तुम्हारा जैसे साथ नहीं लिखा था मेरी किस्मत में। इस चीज को जितना ज्यादा ये सोचते हैं, इस चीज को जितना ज्यादा ये पर्सन महसूस करते हैं, उतना ज्यादा ये पर्सन हर किसी पर झल्लाते हैं, हर किसी से उस वक्त पे, उस पल में इस पर्सन की बहस होती हो, इन्हें मूड स्विंग्स होते हो जो इन्हें एग्रेसिव कर देते हैं, गुस्सा दिला देते हैं, ऐसा है। कहना चाह रहे हैं आपका चुलबुलापन, आपकी शरारतें बहुत याद आती हैं, बहुत मिस करते हैं आज भी। जब वो याद आती है ना तो एक बड़ी सी स्माइल मेरे चेहरे पर आ जाती है, लेकिन उस स्माइल को फील करके लगता है कुछ गलत तो नहीं कर दिया, एक डर भी साथ में वो स्माइल लेकर आती है।
मैं ये समझ पा रहे हैं चीज़ें कहाँ ख़त्म हुई, कैसे ख़त्म हुई, क्यों ख़त्म हुई, सब तरह का एहसास है। लेकिन कमबख्त यही नहीं समझ में आ रहा कि अब ये चीज़ें सही कैसे होंगी। जैसे कहते हैं ना, चीज़ें ख़राब करना आसान है, तोड़ना आसान है, लेकिन रिश्ते को संभालना उतना ही डिफ़िकल्ट है। आपसे ये कहना चाहते हैं जो कह नहीं पा रहे। टी लेटर यहाँ पे बहुत प्रोमिनेंट मुझे बनता हुआ व्यूअर्स दिखाई दे रहा है। आपसे कहना चाह रहे हैं कि मुझे पता है अब तुम मुझे लेकर श्योर नहीं होंगे जितना पहले हुआ करते थे। मुझे लेकर भी अब तुम्हारे मन में बहुत सारे डाउट्स क्रिएट हो गए होंगे। मतलब मुझे लेकर जितना तुम्हारी एनर्जीज, फीलिंग्स बहती थी वो उतनी ही यहाँ पर ठहर गई होंगी, क्योंकि यहाँ पर जो भी दरार बनी हम दोनों के रिश्ते में वो मैंने बनाई। मैंने बजाय उन्हें भरने के मैंने उन्हें बढ़ने दिया। कहना चाहते हैं आपसे इवन व्यूअर्स कि इतना जिगरा, इतनी हिम्मत नहीं है मेरे अंदर कि मैं इस सभी चीज़ों को तुम्हारे सामने बोल दूं, तुम्हारे सामने तुम्हारी आंखों में देखकर बोल दूं। मेरे अंदर तो इतना भी हिम्मत नहीं है कि मैं उस गिल्ट का पिटारा अपने अंदर लेकर बैठूं। तुमने शायद मुझे बहुत मजबूत देखा होगा, लेकिन वो मजबूती तुमसे थी, अपने आप से नहीं। तुम्हें देखकर मजबूत हो पाता था या हो पाती थी। आर लेटर मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है व्यूअर्स, आपके पर्सन या आपसे रिलेट करता होगा। कहना चाहते हैं आपसे ये बहुत याद आती है आपकी, बहुत। कौन सा पल है मुझसे पूछ लो जिस पल में मैं तुम्हें याद नहीं करता या नहीं करती। कौन सा वो पल है जिस पल में मुझे ये अफसोस नहीं होता कि मैंने फैसला तो गलत ले लिया। तो ये सभी चीजें ये पर्सन आपसे कहना चाहते हैं। देख लेती हूँ व्यूअर्स कि क्या ये पर्सन इस सभी एहसास के साथ कभी आपकी तरफ मुड़कर आएंगे, आपसे ये चीजें खुद से बोलेंगे या नहीं। गाइड कीजिए और बताइए डिवाइन। देखो यहाँ पर ये पर्सन कहीं ना कहीं ये चीजें समझ रहे हैं कि आपके बिना इनकी जिंदगी के जो रंग है वो एकदम खो गए हैं, बेरंग इनकी जिंदगी हो गई है। और इवन जो इन्होंने जैसा भी आपके साथ करा वो इन्हें किस तरह से शर्मिंदा कर रहा है, किस तरह से इन्हें छोटा महसूस करा रहा है, किस तरह से इन्हें यहाँ पे रोक रहा है, ये ये जानते हैं, ये इस चीज को महसूस करते हैं।
और यही चीज़ें व्यूअर्स इस पर्सन के दिल में आपके लिए इतनी जज्बात, इतनी फीलिंग्स, इतना रियलाइजेशन होने के बावजूद भी रोक देती है। जैसे कि एक होता है ना कि अब आपको परेशान नहीं करेंगे, अब आपके आंखों के आंसू का कारण ये नहीं बनेंगे। वो चीजें इस इंसान के पैरों को, इस इंसान को अपने आप से कंट्रोल करने के लिए बोल देती हैं। पैशन बहुत है, बहुत सॉलिड लेवल पर यहाँ पर पैशन है। जैसे कि समझ पा रहे हैं, जब तक आपको सोचते हैं तब तक ये जिंदगी है। जिस दिन आपको सोचना बंद कर दिया शायद उस दिन जिंदगी भी खत्म हो जाएगी। रोते हैं इस चीज को फील कर करके अंदर ही अंदर, जैसे कई बार मन में थॉट आते हो कुछ कर लें ताकि इस पेन से, इस गिल्ट से बाहर निकल जाए, सब कुछ हल्का हो जाए, मन हल्का हो जाए, मन पे जो बोझ है वो उतर जाए। लेकिन वही चीज़ है ना, ये अब जो भी कर रहे हैं व्यूअर्स, ये एक कायरों की तरह कर रहे हैं, ये चीज़ें तो यहाँ पर हैं। इसे इवन इस इंसान के थ्रू खुद से महसूस भी करा जा रहा है। चलिए थोड़े से चार्म्स और रून्स देखती हूँ मैं व्यूअर्स। यहाँ पर लीफ आई है जो ये बता रहा है कि समझ पा रहे हैं आप इनकी ज़िंदगी के ग्रोथ हो, आप इनकी ज़िंदगी की मजबूती हो। आपने ही शायद इस इंसान को यूं पेशेंस करना सिखाया, आपका पेशेंस लेवल शायद काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग था और उसी ने इस इंसान को भी पेशेंस करना सिखा दिया। आप इस पर्सन की लाइफ का वो फ्लावर थे ना जो सिर्फ सिर्फ इन्हें खुशियां देता है, जो इनकी ज़िंदगी में इन्हें हर रंग से भर देता है। हो सकता है आप लोग कहीं घूमने जाने की प्लानिंग कर रहे थे अदर कंट्री में, या ये पर्सन अदर कंट्री में अब चले गए हैं, आप, आप अदर कंट्री में हो, आप लोगों के बीच में डिस्टेंस है, जिस डिस्टेंस को इस पर्सन के थ्रू जितना ज़्यादा याद करा जा रहा है उतना ज़्यादा ये पर्सन अपने अंदर पेन फील कर रहे हैं, क्योंकि ये जितनी डिस्टेंस आप दोनों के बीच में हुई है ना व्यूअर्स, ये इन्हें एहसास दिला रहा है कितनी दूर ये आ गए आपसे, कितनी दूर ये रिश्ता इनसे हो गया, ये चीज़ें हैं।
ये इस रिश्ते में ही ट्रांसफॉर्म चाहते हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि इस रिश्ते से अभी जुड़ना नहीं चाहते, इस रिश्ते में स्टेबिलिटी नहीं चाहते, लेकिन वही चीज़ है ना, इन्हें अपनी तरफ से वो सभी चीज़ें बहुत उलझी हुई, बहुत ज़्यादा मेस्ड अप हुई भी फील हो रही हैं, जो इन्हें कुछ करने नहीं दे रही, जो इनसे कुछ हो नहीं पा रहा, ठीक है, ऐसा कुछ यहाँ पे है। चलिए देखते हैं यहाँ पर कुछ लेटर्स, नंबर्स जो आपके पर्सन और आपके नेम के बीच में, इनिशियल, एंडिंग कहीं पे भी आ सकता है ये। एच, पहले मैं लेटर्स पढ़ लेती हूँ। Q letter, X, U, Z, T, T बहुत प्रोमिनेंट वहां पे भी बना, मैंने आपको ऑलरेडी बताया ये। के लेटर, एफ, ए लेटर यहाँ पे भी बना था कैंडल वैक्स में। D, B, C, B again आया है व्यूअर्स। ये हमारे नंबर्स हैं, मैं आपको बता देती हूँ। जैसे यहाँ पे आपका सिक्स एंड इधर से देखेंगे नाइन, तो June and September month. Number seven यहाँ पे भी था, यानी कि जुलाई मंथ। नंबर ये सिक्स, ये नाइन है तो इसे सिक्स ले लेते हैं। थ्री यहाँ पे भी मैंने आपको दिखाया था, यानी कि मार्च मंथ। नंबर टू यानी कि फरवरी मंथ। ठीक है व्यूअर्स, तो ये थी रीडिंग। क्या है इस पर्सन के वो अनकहे शब्द तो जो चाहते तो हैं कहना, लेकिन कहीं ना कहीं शर्मिंदगी फील होने की वजह से ये पर्सन आपसे कह नहीं पा रहे हैं, तो वो शब्द। आई होप आप अपने आप को रीडिंग से कनेक्ट कर पाए हों। इस रीडिंग के माध्यम से मैं आपको थोड़ी बहुत जानकारी दे पाई हूँ। अगर आपको रीडिंग के माध्यम से थोड़ी बहुत भी जानकारी मिलती है, कनेक्ट कर पाए हैं लेकिन लाइक नहीं करा, तो भाई जल्दी से एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर से कीजिएगा, ताकि जब भी आपके लिए नई रीडिंग लेकर आई जाए तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास ज़रूर से पहुंचे। आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट रीडिंग में व्यूअर्स। Okay, bye bye.